नमस्कार मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी कई हजार गुना ज्यादा आज के इस ज्ञानवर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में। तुला राशि वालों, अब आप हो जाइए तैयार, क्योंकि चित्त और पट दोनों आपकी होगी। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु जी और धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के असीम कृपा से, असीम आशीर्वाद से आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर सोने के रथ पर सवार होने वाली है आपकी किस्मत, जिससे कि पूरी दुनिया आपके कदमों में होगी। जी हां दोस्तों, चित्त और पट दोनों आपकी होने वाली है, इसलिए आज की इस वीडियो को एकदम ध्यान से पूरा अंत तक देखिएगा। आपकी किस्मत संवर जाएगी, आपकी जिंदगी बदल जाएगी, क्योंकि ऐसा बदलाव आज तक आपके जीवन में ना हुआ था और ना कभी होने वाला है। इसलिए आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास वीडियो है। वीडियो को मिस करने की भूल मत करना और ना ही गलती से भी कभी स्किप करना। संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर के चाल पर आधारित है। वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यह खुशखबरी आपको हिलाकर रख देगी। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खुशखबरियां इतनी बड़ी होगी कि खुशी के मरे आपके अंदर फूले नहीं समाएंगे। जी हां, और आपके दुश्मन आपकी खुशखबरी को देखकर स्वाहा होंगे। यानी कि एक प्रकार से यूं कहे कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर सोने पर सुहागा होने वाला है, क्योंकि सोने के रथ पर सवार हो चुकी है आपकी किस्मत। इसलिए चित्त और पट दोनों आपकी होने वाली है। बस ध्यान से इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर बहुत बड़ी रहस्य की बात छुपी हुई है, जो कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है। जब ग्रह गोचर में कुछ बड़ा परिवर्तन होता है तभी जाकर जातकों को इतनी बड़ी भयंकर खुशखबरी मिल पाती है। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यह दो बड़े ग्रह आपको मालामाल कर देंगे। जी हां, क्योंकि अगले 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली में यह दो बड़े ग्रह विराजमान होने वाले हैं, जिससे कि आपकी राशि वालों का भाग्य ही चमक जाएगा, आपकी राशि वालों का जीवन ही बदल जाएगा। जी हां, बहुत ही खास और लाभदायक वीडियो में आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूं। कोई महामूर्ख ही होगा जो आज की इस वीडियो को अंत तक नहीं देखेगा। दोस्तों, समझदार इंसानों के लिए इशारा ही काफी होता है, यह बात तो आप सभी लोग जानते ही हैं।
मैं क्या कहना चाहता हूं और क्या समझाना चाहता हूं ये तो आप लोग समझ ही गए होंगे, इसलिए ज्यादा देर मत करो। जितना देर करोगे उतना आपके लिए नुकसान होगा। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यह दो बड़े ग्रह आपके साथ बहुत बड़ा खेल खेलने वाले हैं। जी हां, इतनी बड़ी और भयंकर खेल होगी, देखने वालों का भी होश उड़ जाएगा। सब लोग कहेंगे आखिर यह क्या हो रहा है। आने वाले अगले 24 घंटे के असंभव संभव चीज संभव होने वाला है और इसी को कहते हैं परमात्मा का निराला खेल। जी हां दोस्तों, अगर आप विस्तार से जानना चाहते हैं तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है। जी हां, बस मेरी आपसे इतना ही अनुरोध है, इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले मेरी आप सभी लोगों से एक छोटा सा अनुरोध है कि माता रानी लक्ष्मी जी के सभी प्यारी भक्ति वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपने इन प्यारे हाथों से जय माता दी का नारा लगा दीजिएगा। इससे माता रानी प्रसन्न हो जाएगी और अगले 24 घंटे के अंदर बहुत अच्छी फल प्रदान करेगी। तो प्रेम से बोलिए जय माता दी, हर हर महादेव, जय शिव शंकर, जय शिव शंभू। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर देवगुरु बृहस्पति और मंगल ग्रह दोनों आपके ऊपर मेहरबान हो गए हैं। अब आपके ऊपर धन की वर्षा होने वाली है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर एक निराला खेल आपकी जिंदगी में होने जा रही है, जिससे कि अब आपको बहुत सारा धन मिलने वाला है। आपके ऊपर धन दौलत की बरसात होने वाली है। जी हां, देवगुरु बृहस्पति और मंगल ग्रह के असर से यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ और लाभकारी सिद्ध होने वाला है। दोस्तों, अब आपकी किस्मत हजार गुना तेज होने वाली है। जी हां, जिससे कि अब आपको अनुभव होगा कि अब हम किसी से काम नहीं है। अब हमारी किस्मत सोने के रथ पर सवार हो चुकी है और यह सब देखकर सबसे पहले उन लोगों को आपसे जलन होगी। वह लोग आपसे जलने वाले हैं जो लोग कहते थे कि आप अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे, आप गरीब पैदा हुए थे और गरीब भी रह जाओगे। उन लोगों को आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा सदमा लगने वाला है। आपकी तरक्की और कामयाबी को देते जिनकी देवी माता रानी लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी की आशीर्वाद से आपके जीवन में बहुत बड़ा भोकाल आने वाला है, बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। जी हां, तूफान की तरह बड़ी बड़ी खुश, कभी बड़ी बड़ी कामयाबी, बड़ी बड़ी तरक्की मिलने वाली है और आपके मुंह से निकली हर एक इच्छा पूरी होने वाली है। जी हां, और यह सब देखकर आप खुशी से गदगद हो जाओगे, खुशी से आप अपने घर के आंगन में नाचने लगोगे। जी हां दोस्तों, आप बहुत ही सौभाग्यशाली हैं। ऐसी किस्मत सबकी नहीं होती है। बहुत पूजा पाठ, ईश्वर भक्ति करने के बाद ऐसा शुभ अवसर मिलता है। यह समय मौके पर चौका मारने का समय है। जी हां, यह समय अपने जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करने का समय है। जी हां, धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से अब आपको वह सब कुछ वाला है जिनके आप हकदार हैं।
जी हां, देखिए दोस्तों, भाग्य का लिखा कभी कोई छीन नहीं सकता, भले कुछ देर हो सकता है, लेकिन जो आपके भाग्य में है वह आपके पास भागकर चला आएगा। इतना हमेशा याद रखिएगा, चाहे किसी भी रूप में मिले, लेकिन मिलेगा जरूर। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप जितना पूजा पाठ करते थे, आप हर हमेशा भगवान से मिन्नतें करते थे कि हे भगवान, हे प्रभु, हमारे यह सपना पूरे हो जाए तो मैं कितने रुपए का चढ़ावा चढ़ाऊंगा, आपके दरबार में आऊंगा। याद होगा पिछले काफी समय से हर एक भगवान श्री हर एक देवी देवताओं से यही गुहार लगाते थे आप, लेकिन ईश्वर ने आपकी प्रार्थना सुन ली, स्वीकार कर ली। जी हां दोस्तों, बता दें कि कौन कहते हैं कि सपने पूरे नहीं होते हैं। सपने पूरे होते हैं, लेकिन उसके लिए मेहनत करना पड़ता है, विश्वास रखना पड़ता है। अगर आपको अपने मेहनत पर विश्वास भरोसा है और उसे हिसाब से आप मेहनत करते हैं तो आपका सपना एक दिन जरूर पूरा होगा। कहते हैं ना, सपना उनके पूरे नहीं होते हैं जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, बल्कि सपना उनके पूरे होते हैं जो अपने जिद पर अड़े होते हैं। मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नहीं चाहिए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से कहिएगा, जी गुरुजी आप सही बोले। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अगले 24 घंटे के अंदर वह कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, किन क्षेत्रों में लाभ होगा, किन कार्यों को करने से आपको लाभ की प्राप्ति होगी, कौन से कार्यों में आपको सावधानी बरतनी है और कौन से उपाय करनी है। इस सारा चीज हम आज के इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बन रहे वीडियो की शुरुआत करते हैं एक सुंदर अनमोल विचार से। ईश्वर महान है, ईश्वर सर्वशक्तिमान है। इस संसार की सारी बागडोर ईश्वर के हाथ में है। ईश्वर ही राजा को दास और दास को राजा बना देता है। ईश्वर ही गरीब को अमीर और अमीर को गरीब बना देता है। ईश्वर पर भरोसा रखो, वही सबका ख्याल रखना है। मनुष्य का जीवन गीली मिट्टी की तरह है एवं उसके विचार एक ढांचे की तरह है। जैसे विचारों में वह डूबा रहता है, इस सांचे में जीवन ढल जाता है। इसलिए सदैव मन में अच्छी सोच, अच्छी भावना व अच्छा विचार रखें। अगर रास्ते पर कंकर ही कंकर हो तो भी एक अच्छा जूता पहनकर उसे पर चला जा सकता है। यदि एक अच्छे जूते के अंदर एक भी कंकर हो तो एक अच्छी सड़क पर भी कुछ कदम तक चलना मुश्किल है। अर्थात हम लोग बाहर की चुनौतियों से नहीं, हम अपनी अंदर की चुनौतियों से हारते हैं। समस्याओं की कोई साइज नहीं होती है, वह आपके हौसले को देखकर अपनी साइज बड़ा या छोटा करता है। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से कहिएगा राधे राधे, जय श्री कृष्ण। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको अपने जीवन का परम सुख मिलने वाला है। जी हां, और आगे आने वाली समय अवधि में काफी अच्छे बदलाव देखने को मिलेंगे और जीवन में आपका काफी सकारात्मक और शुभ स्थितियों का निर्माण होगा। जी हां मेरे प्यार मित्रों, जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि ग्रहों का बहुत अच्छा सहयोग और सपोर्ट आपको मिलेगा। साथ ही भाग्य का साथ आपको मिलता हुआ नजर आएगा, जिससे कि आप अपने जीवन में काफी अच्छी खासी तरक्की प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। आपके जीवन में श्रेष्ठ और बेहतरीन स्थितियों का निर्माण करते हुए नजर आएंगे। कई बड़े बदलाव आपको अपने जीवन काल में देखने को मिलेंगे। सभी क्षेत्रों में लाभ होगा और आपकी सभी इच्छा पूरी होती हुई नजर आएगी। साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपकी आर्थिक स्थिति में बेहतर सुधार देखने को मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आप प्रगति और उन्नति करते हुए नजर आएंगे और लंबे समय से आपके घर परिवार में चली आ रही कलह क्लेश समाप्त होगी और आपके जीवन में खुशियों का आगमन होगा। देखिए दोस्तों, यदि हम वर्तमान स्थितियों की बात करें तो वर्तमान में आपकी राशि वालों जातकों के जीवन में हालात कुछ ठीक नहीं है और उतना खराब भी नहीं है, यानी कि मिला जुला है। उतार चढ़ाव आपके जीवन में लगातार बनी रहती है, कभी लाभ तो कभी हानि, और यह स्थिति काफी लंबे समय से चली आ रही है, लेकिन अब आपके स्थितियों में सुधार होने वाली है। जी हां, और आपके अच्छे दिन आने वाले हैं, जिस दिन का आपको काफी लंबे समय से इंतजार था। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्य क्षेत्र में काफी सारी उलझने आपको परेशान कर रखा था। आपकी राशि वालों को मानसिक रूप से काफी ज्यादा दबाव था, मानसिक रूप से आपको प्रेशर का सामना पड़ रहा है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आपकी जिम्मेदारियां और कठिनाइयां लगातार बढ़ती जा रही हैं और आपकी आमदनी, जी हां, पैसों की आमदनी बढ़ोतरी नहीं हो पा रही है, जिस कारण आप अपने जीवन में और ज्यादा परेशान रहते हैं। लेकिन यह परेशानियां अब आपकी समाप्त होने वाली हैं। जी हां, बस कुछ ही दिनों की बात है। यह परेशानियां अब जड़ से समाप्त होने वाली हैं और आपके जीवन में अच्छे समय आने वाली हैं। दोस्तों, मुबारक हो, एक साथ डबल खुशखबरी मिलने वाली है, क्योंकि अंतरिक्ष के सितारों ने और तमाम शक्तियों ने आदेश दे दिया है कि यह घटना हर हाल में आपके साथ होकर रहेगी, चाहे कोई कितना भी जोर लगा ले। लेकिन कहते हैं ना, हनी को कोई नहीं टाल सकता। आपको यह तीन काम भूल से भी नहीं करना है, वरना आपको बहुत बड़ा प्रकोप सहना पड़ेगा, क्योंकि तीन ग्रहों का एक साथ महासंघ बन रहा है, जिसमें की सबसे बड़ा मंगल का योग है और दूसरा राहु से मंगल के साथ और तीसरे भाव में शुक्र ग्रह है, जिसके कारण जिसके कारण आपके जीवन में कुछ मुसीबतें आ सकती हैं। वैसे फिलहाल अभी आपकी जिंदगी बहुत अच्छी चल रही है और जो भी छोटी मोटी परेशानियां हैं वह परेशानियां माता रानी की कृपा से दूर होगी। लेकिन समय समय पर आपको कुछ विशेष सावधानियां को भारत ने की जरूरत है। अगर आप उन सावधानियां पर ध्यान नहीं देंगे तो आपकी हरी भरी जिंदगी बर्बाद हो सकती है।
जी हां, आपका खुशहाल जीवन दुखों में बदल सकता है, इसलिए वीडियो को एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखना और सभी बातों को कान लगाकर ध्यान से सुना, तभी आपके जीवन में सब कुछ मंगल हो पाएगा। वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ बने रहे, लेकिन उससे पहले माता महालक्ष्मी जी के सभी सच्चे भक्त, जितने भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वे लोग बिना देर किए वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी का नारा 3 बार लगाइएगा। दोस्तों, कालचक्र का बहुत बड़ा बदलाव, आपका बुरा समय समाप्त होगा और आपको दुख दर्द से छुटकारा मिलेगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपको जिस मौके का इंतजार था, आपको जिस समय का इंतजार था, वह समय आ चुका है। ब्रह्मांड की सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिल चुका है। आपकी जिंदगी में हड़कंप मचेगा। जी हां दोस्तों, दोस्तों जिंदगी जीने का असली मजा आ जाएगा, क्योंकि यह कालचक्र का बड़ा बदलाव आपकी जिंदगी को स्वर्ग बनाएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बहुत ही बड़ी भयंकर खुशखबरी मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, खुशखबरी ऐसी होगी कि खुशी के मारे आपके अंदर फूले नहीं समा आएंगी। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, ग्रहों की कुछ ऐसी स्थिति बनने वाली है, ग्रहों में कुछ ऐसे बड़े बदलाव होने वाले हैं जिसका सीधा सीधा असर आपके कुंडली पर पड़ेगा। जी हां, और जब ग्रहों में बदलाव होगा, ग्रहों में परिवर्तन होगा, तो इससे आपके जीवन बदलेगी। जी हां, क्योंकि दोस्तों अंतरिक्ष के 3 बड़े देवता, भगवान ब्रह्मा जी, भगवान विष्णु जी और भगवान महादेव जी, इन तीनों देवता मिलकर आपको गरीब से अमीर बनाएगा। जी हां, यानी कि अब रंक से राजा बनने का समय आ चुका है। बस आपको इस मौके का लाभ उठाना है। तो कैसी आपको इसका लाभ मिलेगा, किन बातों को आपको विशेष ध्यान में रखना होगा, किस तरह से कार्य करना होगा, कौन सा समय आपके लिए शुभ रहेगा, कौन सा समय आपके लिए अशुभ रहेगा, इन सभी के ऊपर आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे। वीडियो को एकदम एंड तक देखिएगा, कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, कलयुग का सबसे बड़ा चमत्कार होगा। जी हां दोस्तों, कैलाश पर्वत के स्वामी देवों के देव महादेव जी आज आपको जो चीज देने वाले हैं, आप उसे जिंदगी भर याद रखोगे। जी हां दोस्तों, वीडियो चुपचाप अकेले में देखना, ये राज की बात किसी को भी मत बताना। अगर गलती से भी यह बात किसी को भी पता चल गया तो आपकी वॉट लग जाएगी। जी हां दोस्तों, अगर आप एक सुखी जीवन जीना चाहते हैं, अपने जीवन में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तरक्की करना चाहती हैं, तो आपको विशेषकर यह 2-3 बातें आपको अपने ध्यान में हमेशा रखना होगा, जो आगे इस वीडियो के अंदर हम आप सभी को बताने वाले हैं।
जी हां दोस्तों दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि आज आपको अचानक से होगा बड़ा धन लाभ। जी हां, जिससे कि आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और आप खुशी का ढिंढोरा सब जगह पीटने लगेंगे और लोग इसी मौके का इंतजार कर रहे हैं। जी हां, लोग आपको गिराने का भरसक प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आपके ऊपर देवों के देव महादेव जी का साया है, आपको इस बात का भनक तक भी नहीं है, लेकिन आपकी रक्षा देवों के देव महादेव जी कर रहे हैं। जब तक आपके ऊपर महादेव जी का हाथ रहेगा, महादेव जी का साया रहेगा, तब तक लोग कितना भी प्रयास कर लें, आपका दुश्मन कितना भी जोर लगा ले, आपका कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, इतना बड़ा चमत्कार होगा कि आपको भी यकीन नहीं होगा। जी हां, तो चलिए दोस्तों जानते हैं ये समय से कौन कौन से बड़े बदलाव आपके व्यापार, व्यवसाय, कैरियर, बिजनेस, लव लाइफ, स्वास्थ्य, पारिवारिक माहौल, दैनिक दिनचर्या व अन्य सभी क्षेत्रों में इसकी जानकारी मिलेगी आपको इसी वीडियो के अंदर। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी जिंदगी में होगा इतिहास का सबसे बड़ा परिवर्तन। जी हां दोस्तों दोस्तों एक ऐसी घटना आप सभी के जीवन काल में घटित होने वाली है जिससे कि दोस्तों एक साथ डबल खुशखबरी मिलेगी। जी हां दोस्तों, जिस घटना का आपको बरसों से इंतजार था वह घटना दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि आज की इस वीडियो में हम आपके जीवन से जुड़ी वह सच्चाई बताने वाले हैं जिन्हें जानकर आप अपने दोनों आंखों से आंसू रोक नहीं पाएंगे। जी हां, क्योंकि दोस्तों ग्रह गोचर की यह बदलती चाल आप सभी के जीवन काल में ऐसे भूचाल मचाने वाले हैं जिनके बारे में आपने कभी कल्पना तक नहीं की होगी। कुछ रहस्यमयी बात आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलेगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल ही सटीक भविष्यवाणी करेंगे। अगर आपने इन्हें नहीं देखा, नहीं जाना तो जिंदगी भर पछताओगे। जी हां, क्योंकि इस तरह का मौका बाद में आपको फिर नहीं मिलेगा। जिस मौके का आपको इंतजार था वह मौका आपके पास आ चुका है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि कलयुग में पहली बार इस तरह की घटना घटित होने वाली है आपके जीवन में, जिससे आप खुशी से झूम उठोगे, खुशी से आप लोग पागल हो जाओगी, क्योंकि खुशखबरी ही कुछ ऐसी है, कामयाबी ही इतनी बड़ी है दोस्तों, इतनी बड़ी भयानक खुशखबरी आपको मिलने वाली है जो कि आप इस खुशखबरी को अगले सात जन्मों तक याद रखोगे। जी हां, ऐसा घटनाक्रम अगले 24 घंटे के भीतर आपकी राशि वालों के कुंडली में बन रहा है, क्योंकि अब आपके साथ न्याय के देवता भगवान शनि देव जी जुड़ चुके हैं, जिससे कि अब आपके जीवन में धन दौलत की भरमार होने वाली है। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर पुरखों की पुश्तैनी खजाना मिलेगी। जी हां, सोने से भरा हुआ कलश आपके हाथ लगने वाला है। बस आपको वीडियो को पूरा अंत तक देखना पड़ेगा, तभी यह खुशखबरी आपको मिल पाएगा, क्योंकि आप अभी तक बहुत बड़ी खुशखबरियों से अनजान हैं।
दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर ऐसी ऐसी खुशखबरियों से हम आपको अवगत कराने वाले हैं जिन्हें जानकर आपको बड़ी हैरानी होगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के भीतर एक बहुत बड़े राज से पर्दा उठने वाला है और एक बहुत बड़ा सच सबके सामने आने वाला है। इसलिए तैयार हो, जो अगले 24 घंटे के अंदर दूध का दूध और पानी का पानी होने वाला है, क्योंकि न्याय की देवता भगवान शनिदेव जी अब सब हिसाब करने वाले हैं। दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर अच्छे कर्म करने वालों को अच्छा फल मिलने वाला है और बुरे कांड करने वालों को दंड मिलने वाला है। जी हां, क्योंकि न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी को कर्म प्रधान माना गया है। भगवान शनिदेव जी को दंडाधिकारी भी कहते हैं, क्योंकि वे सबका हिसाब किताब करते हैं। जो लोग अच्छे कर्म करते हैं उन्हें अच्छे कर्मों का फल देने में भी देर नहीं लगते हैं और जो लोग बुरे करते हैं उन्हें तुरंत दंड देते हैं। दोस्तों, अगले 24 घंटे के भीतर बहुत बड़ा बवंडर खड़ा होने वाला है, क्योंकि अब सबका हिसाब होगा। लेकिन तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि तुम्हें खुश होने की जरूरत है। तुम्हें खुशी से गदगद होने की जरूरत है। अब डरेगा आपका दुश्मन, वो लोग अब खून की आंसू रोते हुए नजर आएंगे, क्योंकि न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी अब आपके दुश्मनों को जीना हराम करने वाले हैं। अब आपका दुश्मन दर दर भटकने वाला है। अब आपका दुश्मन घर से बेघर होने वाला है, क्योंकि उन लोगों ने तुम्हें बहुत परेशान किया है। आपके दुश्मनों ने यहां तक आपके अच्छे कार्यों पर भी संदेह किया है और आपके खिलाफ आवाज उठाया है। दोस्तों, कहते हैं ना, दूसरों के साथ बुरा करके अपनी भी बारीक का इंतजार जरूर करना। दोस्तों, बाजी पलट चुकी है, अब आपके दुश्मनों का राम नाम सत्य होगा। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं दोस्तों। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर सोने से भरा बाल्टी का खजाना हाथ लगेगी और पैसों से भरा हुआ एक बैग ईश्वर आपको देने वाले हैं। यानी कि अगले 24 घंटे के भीतर एक साथ दो बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, भाग्य का लिखा कोई नहीं बदल सकता। जो आपके भाग्य में है वह चलकर आपके पास आने वाला है। न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद से, यानी कि एक प्रकार से यूं कहें कि अगले 24 घंटे के अंदर भगवान शनिदेव जी का निराला खेल शुरू होने वाला है। जी हां दोस्तों, अब आपकी जिंदगी पहले जैसी नहीं रहेगी। अब आपको अमीर बनने से दुनिया का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता। अब आपका पूरा परिवार ढोल और नगाड़ा दोनों बजाकर एक साथ नाचने वाला है और यह सब देखकर आपके दुश्मन बिन पानी की मछली की तरह तड़पने वाला है। जी हां, अब आपका दुश्मन जल जलकर और स्वाहा होने वाला है। तो ऐसे दुश्मनों के ऊपर थोड़ा सा घी डालकर बोलो स्वाहा, क्योंकि जो जलता है उन्हें जलने दो, क्योंकि जलने वाले जलते रहेंगे आज की तरह, और आप ऐसे ही खिलते रहोगे गुलाब की तरह।
दोस्तों, यदि ऊपर वाला आपके साथ हो तो नीचे वालों से डरने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ऊपर वाला जो भी देता है अपने झोली में से निकाल कर देता है, नीचे वाला आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको दो बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है और तीन बड़े परिवर्तन आपकी जिंदगी में दिखाई देगा। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अब आपका किस्मत छठा स्थान से सातवें आसमान में गोचर करने वाला है, जिससे कि अब आपको सभी प्रकार की खुशियां मिलने वाली हैं। घर, गाड़ी, बंगला, नौकरी, प्यार, पैसा, इज्जत, मान, प्रतिष्ठा, यानी कि एक प्रकार से यूं कहें कि कुल मिलाकर एक एक करके आपको सभी सुख मिलेगा। जिन सुखों के बारे में आपने कभी सपने में भी कल्पना नहीं किया होगा, वह सुख भी अब आपको मिलेगा। बस मेरी आपसे दोनों हाथ जोड़कर इतना ही निवेदन है, इतना ही रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आज की यह वीडियो जो जानबूझकर नजरअंदाज करेगा वह दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ इंसान होगा। जी हां, क्योंकि बहुत बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है। अब आपकी जिंदगी स्वर्ग से भी सुंदर और स्वर्ग से भी खूबसूरत बनने वाला है। दोस्तों, जो सुख स्वर्ग में मिलता है वह सुख अब आपको इस धरती पर ही मिलने वाला है। भाभी, न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद से दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर ऐसे ऐसे लाभ के योग बन रहे हैं आपकी कुंडली में, जिसे जानकर आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा। जी हां, क्योंकि यह बात तो आप सभी लोग जानते ही हैं कि भगवान के घर देर होता है परंतु अंधेर नहीं। अपने जीवन में नकारात्मकता लाने वाले लोगों से दूर रहें। आपको यह जानकर अचरज होगा कि जिसे आप अपना हमराज समझते थे वही आपके बारे में उलटी सीधी बातें फैला रहा है। ऐसे लोगों से सावधान रहें, उन्हें अपने दिलो दिमाग में जगह ना दें। कोई नजदीकी दोस्त आपका साथ देगा। यह दोस्त आपका जीवन साथी या माता पिता भी हो सकते हैं। आप आज ऊर्जा से भरे हैं, जो आपके काम में भी साफ दिखाई देगी। आप सामान्य रूप से अच्छी सेहत का आनंद उठा रहे हैं। आप स्वास्थ्य संबंधी किसी ऐसे काम की योजना बना सकते हैं जिसे आप पिछले कुछ समय से करना चाह रहे थे। आपको इसके लिए धूप में निकलना पड़ सकता है, इसीलिए अपने साथ एक छाता रखें, नहीं तो आपको शाम तक सिर दर्द का सामना करना पड़ डी एच सकता है। आप किसी के दिल में हमेशा के लिए जगह बना सकते हैं। आपके इस नए अफेयर की शुरुआत काफी ताजगी भरी और अंतरंग होगी। आपका दिमाग काफी मुक्त रहेगा और आप दिखावे से प्रभावित हुए बिना सच्चे प्यार और सच्चे संबंध की तलाश में रहेंगे। पिछले समय के कड़वे अनुभवों को रुकावट न बनने दें। अगर आपको डर लग रहा है तो सावधानी से आगे बढ़ें। आपके अहं को आज पूरी तरह से तृप्ति मिलेगी, क्योंकि आपके नेतृत्व और संगठन के लिए बहुमूल्य योगदान के लिए आपको पुरस्कृत किया जाएगा। आप पर्दे के पीछे रहकर अच्छी तरह से काम नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको अपनी प्रतिभा और क्षमता अपने विभिन्न मुद्दों में जिस पर आप अभी कार्य कर रहे हैं दिखानी होगी।
कल जो आपने गलतियां करी थीं उन पर आपको अपने ऊपर कुछ हास्य होगा। आपको थोड़ा सा अधिक लचीला रुख अपनाना चाहिए, लेकिन आज आप ना तो कोई अच्छी सलाह और ना ही अपने मन की आवाज सुनना चाहते हैं। आपका यह अडियल रवैया आपके लिए घर और कार्यस्थल दोनों ही जगह पर आपके लिए नुकसान का कारण बनेगा। इसका एक ही समाधान है कि आप अपना दिमाग खुला रखें और दूसरों की भी बातें सुनें। अगर पिछले कुछ समय से आप अपने वजन को लेकर परेशान हैं तो आज आपको कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। संतुलित भोजन और एक्सरसाइज का एक स्वास्थ्यकर कार्यक्रम शुरू करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अगर आप अपने इस कार्यक्रम में आसपास से किसी की मदद और सलाह ले सकें तो आपकी सफलता की संभावना काफी हद तक बढ़ जाएगी। आप आज ऊर्जा और आशा से भरे महसूस करेंगे। आज आपके संबंधों में कोई बद्धा बदलाव हो सकता है। अगर आप पहले से किसी संबंध में हैं तो ध्यान से यह सोच लें कि आपको इसे आगे बढ़ाना है या इससे बाहर निकलना है, ताकि बाद में किसी बुरी स्थिति में न फंसें। अगर आप अकेले हैं तो यह समय कोई नया रिश्ता शुरू करने के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि अभी आप सिग्नल को सही नहीं पीआरएच पाएंगे। जो लोग सेवा क्षेत्र में हैं वे अपनी आय में बढ़ोतरी की उम्मीद कर सकते हैं। हालांकि अगर ऐसा नहीं होता है तो आप खुलकर अपने विचारों को आवाज दें और यह सुनिश्चित रखें कि इसे सुना जाएगा। काम का बोझ जो दिन के मध्य में ऊंचा रहेगा, परंतु उम्मीद है कि दिन के अंत तक वह कम होगा। आप अपने एक सुरक्षित भविष्य के लिए एक बीमा पॉलिसी में खुद को पंजीकृत कर सकते हैं। आज का दिन बहुत व्यस्त रहेगा, बहुत सारे काम कतार में हैं। हालांकि आप अपनी तरफ से उन सब कामों को निपटाने की पूरी कोशिश करेंगे, फिर भी संभावना यही है कि सब काम पूरे नहीं हो पाएंगे और आपको इस कारण तनाव होगा। काम पूरे करने में और किसी की सहायता लेने से न हिचकें, नहीं तो आप समय पर काम पूरा नहीं कर पाएंगे। आपको अपने खाने, खासकर जो आप सुबह सुबह खा रहे हैं, उसे लेकर सावधान रहना होगा। जल्दी में खाने या बाहर किसी रेस्टोरेंट आदि में खाने से तबीयत बिगड़ सकती है। इसीलिए खुद अपने लिए हल्का और ताजा खाना बनाने की कोशिश करें। अपने खाने पर ध्यान दें, आपको बहुत जल्दी इसका असर दिखाई देने लगेगा। आपके संबंध में धीरे धीरे बिना कही बातों और अनसुलझे मुद्दों के कारण दरार आ रही है। आप इस दर के कारण उन्हें सामने नहीं लाना चाहते कि कहीं इससे रिश्ता टूट न जाए। हालांकि आज आप असामान्य रूप से सामना करने वाले मूड में रहेंगे और जो जो बातें आपको पसंद नहीं आई हैं उन सभी को बातचीत करके स्पष्ट करना चाहेंगे। जिस महत्वपूर्ण कार्य के लिए आपने नींव बिछाने का कार्य किया था उसका फल आज से आपको मिलने लगेगा। हालांकि कुछ महत्वपूर्ण संकेतों को आप शायद न देख पाओ और निराशा और आलसीपन आप में विकसित हो सकता है।
अगर आप अपने प्रयासों में कमी लाएंगे तो आपकी सारी की गई मेहनत पर पानी फिर सकता है, इसलिए जरूरी है कि आप अपने प्रयासों को मजबूती से करना जारी रखें। आज आप हर किसी पर विश्वास करने के मूड में रहेंगे। इसका नुकसान यह है कि आप किसी ऐसे आदमी के साथ भी अपनी बातें साझी कर सकते हैं जो दिल से आपका भला नहीं चाहता। इसीलिए पहले इस आदमियों के बारे सही से छानबीन कर लें। अगर आप पिछले कुछ समय से कार्यस्थल या घर पर किसी की बातों से असहमत हैं तो आज दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए अच्छा समय है। आप आज ध्यान से उन परिवर्तनों के बारे में सोचेंगे जो आपको अपनी जीवन शैली में और बेहतर स्वास्थ्य के लिए अपने भोजन में करने हैं। ताजा हवा में सांस लेने के लिए सुबह शाम सैर पर जाए। इससे आपके शरीर में खून का संचार बढ़ेगा और हार्ट स्ट्रोक्स की आशंका काफी हद तक कम हो जाएगी। आपका बेहतरीन रहन सहन काफी लोगों को आपकी ओर आकर्षित करेगा, लेकिन उनमें से अधिकतर काफी चालाक हैं और आपसे प्यार करने का दिखावा करते हैं। ऐसे समय में केवल सकारात्मकता पर फोकस करें कि आप अकेले नहीं हैं। नकारात्मकता को नजरअंदाज कर दें कि आप अकेले हैं। यह तो बस शुरुआत है और अभी आपको बहुत से चाहने वाले मिलेंगे। आज आपको अत्यधिक खर्चों का सामना करना पड़ डी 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 एच सकता है, इसलिए नहीं कि वो खर्चे दूर नहीं किए जा सकते थे, बल्कि इसलिए कि आप खुद उन खर्चों को करना चाहते थे। यह ठीक है कि आप अपने मुश्किल समय के लिए पैसे बचाते हैं, जो कि बुद्धिमत्ता वाला काम है, लेकिन आज आप अपने या अपने किसी खास व्यक्ति जो आपके बहुत निकट है के लिए किसी छोटी सी पार्टी का आयोजन कर सकते हैं। खुशियां मनाने का समय है। आपके किसी करीबी की शादी है, इस जोड़े को आपसे बहुत शुभकामनाएं मिलेंगी। अगर किसी से प्यार करते हैं तो उससे शादी के बारे में सोच सकते हैं। जो पहले से शादीशुदा हैं उनके लिए पार्टी में मजे करने का समय है। जिन मानसिक चिंताओं और कई तरह के दबावों के कारण आप पिछले कुछ समय से परेशान हैं, उनसे राहत पाने के लिए आध्यात्मिक उपायों और तरीकों का सहारा लें। इससे आपको बहुत फायदा होगा। यहां तक कि जीवन के प्रति आपका नजरिया भी बदल जाएगा। किसी फिटनेस कार्यक्रम में अपन अनाम दर्ज करा लें और आप पाएंगे कि फायदेमंद होने के साथ साथ कुछ एक अभ्यास कर लेना मुश्किल नहीं है। आज का दिन आपके संबंध के मामले में काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। आप अचानक अपने किसी करीबी को नए नजरिए से देखना शुरू कर सकते हैं और इससे आपको अपने संबंध की दिशा से जुदा सही फैसला करने में काफी मदद मिलेगी।
अब आप बेजान हो चुके संबंधों से बाहर निकलकर उन संबंधों को समय देने के लिए खुद को तैयार पाएंगे जिन्होंने आपको मजबूत बनाया है। आज कई कार्य क्षेत्र के सुनहरे अवसर आपका दरवाजा खटखटाएंगे। आज आपको पदोन्नति का संदेश मिल सकता है या नौकरी क्षेत्र में बदलाव के भी आसार है, जिसके लिए आप काफी समय से प्रयासरत थे। आपको ऐसी जगह से सहायता मिल सकती है जिस जगह से आपने कल्पना भी नहीं की थी, जो कि आपको प्रसन्नता से अभिभूत कर सकती है। आपको ऐसी जगह से भी सहायता मिल सकती है जिसकी आपने कभी सहायता की हो। आज आप खुद को अधिक समर्पित अनुभव करेंगे और सारा लंबित काम निपटा लेंगे। ये सारा काम खत्म करके आपको एक तरह की संतुष्टि मिलेगी जिसे आपके अन्य करीबी भी नोट करेंगे। इसका नतीजा यह होगा कि आपको घर और कार्यस्थल दोनों ही जगह अधिक सराहना मिलेगी। आप आज ऊर्जा और आशा से भरे हैं। यह सकारात्मक भावना आपको पूरे दिन प्रेरित करती रहेगी, चाहे आपके रास्ते में कितनी भी बाधाएं आएं। हालांकि आपके स्वास्थ्य की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती, फिर भी आप बिस्तर पर तो पड़ी डी डी नहीं रहेंगे। विशेषज्ञ से सलाह लेकर आप बहुत जल्दी अपने स्वास्थ्य में सुधार कर पाएंगे। संतुलित भोजन करें। कुछ समय से तनाव आपके रिश्ते में पनप रहा है और हो सकता है कि इसका असर बाहर दिखने लगे। आपने सारे प्रयास किए, लेकिन अब पानी सर के ऊपर से गुजरने लगा है और प्रमुख टकराव होने की संभावना भी है। हालांकि यह आपका तनाव घटाने में सहायक सिद्ध होगा, जिसने कि आपकी बातचीत और संदेशों का आदान प्रदान रोका हुआ था। खुले में वार्तालाप की वजह से आप निर्णायक मोद्दाच की तरफ मूड सकते हैं, जो कि आपकी रिश्ते की प्रगति के बारे में कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेने में मदद करेगा। आपका भाग्य आपके वित्तीय उपक्रम को पूरा समर्थन दे रहा है एवं आपकी नौकरी भी काफी अच्छी है, परंतु आपको अपने धन पर ध्यान रखने की जरूरत है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि पैसे पेड़ पर नहीं उगते हैं। आपके अपव्यय करने की आदत से आपको अपने निकट के व्यक्तियों से आलोचना सुननी पड़ती है। ये समय उनके सुझावों को मानने का है और साथ ही साथ अपनी खर्चीली आदतों को कर्म करने का भी। आज का दिन कुछ अनिश्चित सा है। आपको संवेदनशील लोगों से बात करते हुए अधिक सावधान रहना होगा। यह समय सामना करने और फैसले लेने के लिए भी उपयुक्त है। आप जिन अवांछित स्थितियों से बचना चाहते थे, आपको उनमें खींचा जाएगा। कुछ कठोर निर्णय लेने होंगे। हालांकि आप दबाव में भी सही फैसले ले पाएंगे और कुल मिलाकर सब अच्छा होगा। बैठने की गलत मुद्रा के कारण आपको आज गर्दन तथा कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। बैठे के दौरान अपनी मुद्रा का विशेष ध्यान रखें। इसके लिए एक कुशन भी रख सकते हैं।
आज आपकी ऊर्जा जरा कम ही है, इससे घर तथा ऑफिस में भी आपका काम प्रभावित होगा। आज आप अपने दैनिक कार्यक्रम में फिटनेस संबंधी कोई काम शामिल करना चाहते हैं। अपने पार्टनर के साथ समय बिताने के दौरान कई तरह की एक्टिविटीज करें, जैसे आप साथ में एडवेंचर ट्रिप पर जा सकते हैं या कुछ ऐसा कर सकते हैं जो आपके पार्टनर को पसंद हो। खासकर अपने पार्टनर के साथ लंच करने के लिए समय जरूर निकालें। शादीशुदा जोड़ों के लिए अपने घर में नए सदस्य के आने के बारे में बात करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज अपने कार्य से संबंधित कारणों से अपने निवास स्थान में परिवर्तन की संभावना है। आपको पदोन्नत किया जा सकता है और एक अलग क्षेत्र के लिए स्थानांतरित किया जा सकता है, या आप कोई दूसरी नौकरी को ग्रहण कर सकते हैं। आप एक पेशेवर सलाहकार या अपने किसी करीबी से आज कैरियर से संबंधित सलाह ले सकते हैं। अगर आप इस सलाह पर पर्याप्त ध्यान देंगे तो आप काफी लाभान्वित हो सकते हैं। दोस्तों, समय आ चुका है उपाय की किसी भी शुक्रवार के दिन अशोक के पेड़ की जड़ लाकर उसे गंगा जल से शुद्ध कर लें और फिर इसके बाद इसे लाल कपड़े में लपेटकर दाएं बाजू में बांध लें। अगर आप चाहें तो इसे तिजोरी या धन रखने के स्थान में भी रख सकते हैं, तो भी आपको लाभ होगा। इसके अलावा एक अन्य उपाय यह है, आप चाहे तो इसे आजमा सकते हैं कि गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की जड़ को पीले कपड़े में लपेटकर बाजू में बांध लें। यह भी धन बाधा दूर करने के कारगर माना गया है। इसका कारण यह है कि केले की जड़ से गुरु अनुकूल होता है और अशोक की जड़ से शुक्र। दोनों ही ग्रह धन और सुख के कारक हैं, लेकिन यह ध्यान रखें कि केवल एक ही वस्तु का प्रयोग करें। दोनों का प्रयोग करेंगे तो परिणाम विपरीत भी हो सकता है, क्योंकि इन दोनों ग्रहों में शत्रुवत संबंध है। दोस्तों, तो इस उपाय को आप जरूर करें। उम्मीद करते हैं यह उपाय आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद। दिन आपका शुभ हो, मंगलमय हो।